हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और दोस्तों आज हम बात करेंगे Powder caflon के बारे में कि किस कंपनी का प्रोडक्ट है, पशुओं में किन किन बीमारियों में आप इस पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, पशुओं में इस पाउडर को देने की डोज क्या है। तो दोस्तों इस प्रोडक्ट से रिलेटेड पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो दोस्त मेरे चैनल पर नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों powder caflon Indian herbs company का एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है। दोस्तों जब कभी भी आप इस पाउडर का यूज पशुओं में करते हैं तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आपको इस पाउडर के पशुओं में देखने को मिलते हैं। दोस्तों इस प्रोडक्ट में आयुर्वेदिक गुणों वाली जड़ी बूटियां ही डाली गई है, तो इस प्रोडक्ट की अगर आप ओवरडोज भी पशु में दे देते हैं तो उसका कोई साइड इफेक्ट हमें पशु में देखने को नहीं मिलता। दोस्तों अब बात करते हैं कि किस किस कंडीशन में आप इस पाउडर का यूज पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों अगर पशु में किसी भी तरह का अगर रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट का अगर इन्फेक्शन हो गया है, जिसमें कि पशु में बहुत ज़्यादा कफ अगर निकल रहा है, बहुत ज़्यादा स्नीजिंग पशु को हो रही है, पशु में बहुत ज़्यादा नेजल डिस्चार्ज है, पशु को सांस लेने में दिक्कत आ रही है या पशु की सांस में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, तो उस कंडीशन में चॉइस ड्रग के रूप में आप इस पाउडर का यूज पशु में कर सकते हैं। दोस्तों आरटीआई इन्फेक्शन में मेनली बड़े जानवरों में अगर ड्रेंचिंग न्यूमोनिया का केस पशु में हुआ है या न्यूमोनिया कंडीशन पशु में है या ब्रोंको न्यूमोनिया का केस अगर पशु में हो गया है तो उस केस में बेस्ट चॉइस सपोर्टिव ड्रग्स के रूप में आप इस पाउडर का यूज पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों आरटीआई इन्फेक्शन में छोटे जानवरों में भेड़ बकरियों के केस में हमें राइनाइटिस और कोल्ड की कंडीशन बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, जिसमें कि उनमें बहुत ज़्यादा स्नीजिंग होना शुरू हो जाती है, बहुत ज़्यादा कफ और नेजल डिस्चार्ज छोटे जानवरों में निकलना शुरू हो जाता है, उनमें हाई टेम्परेचर की दिक्कत भी आ जाती है और कई बार पशु ऑफ फीड हो जाता है और एकदम से भेड़ बकरियों में बॉडी वेट गिरना शुरू हो जाता है। अगर इस तरह की कंडीशन अगर आपको छोटे जानवरों में मिलती है तो उस केस में चॉइस ड्रग के रूप में आप इस पाउडर का यूज पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन जब पशुओं में हो जाता है, चाहे छोटे बड़े जानवर किसी में भी ये इन्फेक्शन हो, तो उस केस में बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर हमें पशुओं में देखने को मिलता है, पशु ऑफ फीड हो जाता है, पशु कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं, बॉडी वेट गिरना शुरू हो जाता है जानवरों में, पशु डल डिप्रेस्ड रहना शुरू कर देता है। और तो उस कंडीशन में दोस्तों अगर आप जल्दी रिकवरी रेट पशुओं में चाहते हैं तो उस केस में आप इस पाउडर का यूज पशुओं में जरूर करें। दोस्तों अब बात अगर हम इस पाउडर के पशुओं में डोज की करें तो गाय, भैंस और घोड़े के केस में 40 से 50 ग्राम आप इस पाउडर का यूज पशुओं में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों काफ और फोल के केस में 20 से 25 ग्राम आप इस पाउडर का यूज पशुओं में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों भेड़ बकरी के केस में 10 से 15 ग्राम और डॉग और पिगलेट के केस में 2 से 4 ग्राम आप इस पाउडर का यूज पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों इस पाउडर को आप हमेशा पशु में गुड़ या सीरे के साथ मिला के ही पशु को देना चाहिए। अगर इस तरह से आप इस पाउडर का यूज पशुओं में करते हैं तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आपको इस पाउडर के पशुओं में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में बहुत ज़्यादा आरटीआई का इन्फेक्शन हो गया है, जिसमें कि पशु बहुत ज़्यादा खांसी कर रहा है, बहुत ज़्यादा नेजल डिस्चार्ज पशु में हो रहा है, तो उस केस में 2 से 3 बार भी आप दिन में इस पाउडर का यूज कर सकते हैं।
दोस्तों Powder caflon एक प्रेगनेंसी सेफ पाउडर है और गाभिन पशुओं में भी आप इस पाउडर का यूज कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नए टॉपिक और उसकी फुल इन्फॉर्मेशन के साथ।